प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम kaksha 5 ganit Gyan की कार्यपुस्तिका के दिवस 2 के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। शुरू करते हैं प्यारे बच्चों अपने इस वीडियो को। यहाँ पर हमारा सबसे पहला सवाल है, दिए गए निर्देश के अनुसार कीजिए। दिए गए निर्देश के अनुसार हमें कार्य करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारा इस प्रश्न में जो एक सवाल है, मिलान करें। आपको संख्याओं का मिलान करना है। इस तरफ शब्दों में संख्या लिखी है, इस तरफ अंकों में संख्या लिखी है, तो आपको इनके मिलान करने हैं। अब मिलान करने के लिए सबसे पहले हमारे पास है 360। 360 को आप 360 से मिला देंगे, 101 को आप 101 से मिला देंगे, ऐसे ही 28 को ये 28 से मिला देंगे, 479 को 479 से और 6 को 6 से मिला देंगे। इस तरह से आप मिलान कर लेंगे। अब देखते हैं इधर दूसरी तरफ इसमें क्या दे रखा है। यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे दी गई संख्याओं की पूर्ववर्ती या अनुवर्ती संख्या को अंकों और शब्दों में लिखें। हमें इसकी पूर्ववर्ती और अनुवर्ती को अंकों में भी लिखना है और शब्दों में भी लिखना है। सबसे पहले है 29, 29 के आगे आएगी 30। अनुवर्ती में हमें एक जोड़ना है और जब हम पूर्ववर्ती निकालेंगे तो एक घटाना है, ये बात आपको याद रखनी है। तो 29 की अनुवर्ती हो जाएगी 30, शब्दों में भी लिख देंगे 30। नौ सौ नवासी, नौ सौ नवासी जो है ये यहाँ पर है 990, जो यहाँ पर दे रखा है उसने 990, इसके पीछे जगह है तो हम इसकी पूर्ववर्ती संख्या निकालेंगे एक घटा करके। 990 में से एक घटाएंगे तो 989 आएगा और इसको हम शब्दों में लिख देंगे 989। अब यहाँ पर देखिए 850, 850 के आगे खाली जगह थी, यहाँ पर हमें इसकी अनुवर्ती लिखनी है। तो 850 की अनुवर्ती 850 में एक जोड़ दीजिए, 851 आ जाएगा। 851 को हम शब्दों में लिख देंगे। ऐसे ही 431 है, 431 की पूर्ववर्ती संख्या क्या होगी, 431 में से एक घटाइए 430, 430 आ जाएगी। इसी तरह से 888, 888 की अनुवर्ती संख्या क्या हो जाएगी, 889, तो 889 इसकी अनुवर्ती संख्या हो जाएगी जब हम 888 में एक जोड़ देते हैं। हमने इसको शब्दों में भी लिख दिया है और ये अंकों में इधर हमने लिख दिया है इसको। इस तरह से प्यारे बच्चों हम पहले प्रश्न को हल कर लेंगे। अब देखते हैं अपने दूसरे सवाल को। इस दूसरे सवाल में हमें क्या करना है प्यारे बच्चों, संख्या बनाकर खाली स्थानों में लिखिए। संख्या बनाकर खाली स्थानों में लिखिए, ये हमें खाली स्थानों में लिखनी है। अब यहाँ पर क्या है, 3 दहाई 3 इकाई, इसकी हमें संख्या बनानी है। अब जब तीन दहाई और तीन इकाई बनते हैं तो ये हमारी संख्या कहलाती है थर्टी थ्री यानी कि तैंतीस। तैंतीस में तीन इकाई होते हैं, तीन दहाई होते हैं, तो आप इस खाली जगह में तैंतीस लिख देंगे। अब देखते हैं इस संख्या को, चार सैकड़े एक दहाई नौ इकाई, चार तो हो गए सैकड़े, एक दहाई और नौ इकाई, तो हमारी संख्या क्या बन गई है चार सौ उन्नीस। तो चार सौ उन्नीस इस खाली जगह में आ जाएगी। इसमें चार सैकड़े हैं, एक दहाई है, नौ इकाई हैं, तो चार सौ उन्नीस आ जाएगी। अब देखते हैं इस सवाल को, यहाँ पर नब्बे दहाई हैं और सात इकाई हैं। आपको याद रखना है प्यारे बच्चों, एक दहाई में आप दस से गुणा करते हैं, ठीक है। यहाँ पर है नब्बे दहाई, तो नब्बे दहाई में जब आप दस से गुणा करेंगे, नब्बे दहाई में गुणा कर दीजिए आप दस से, तो आपका आ जाएगा नौ सौ, नौ सौ आ जाएगा। और सात इसमें इकाई भी हैं, तो नौ सौ में आप सात और जोड़ दीजिए, तो नौ सौ में जब आप सात और जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा नौ सौ सात। तो इस खाली जगह में इस तीसरे प्रश्न में आ जाएगा नौ सौ सात, यानी कि यहाँ पर आप लिख देंगे नौ सौ सात। अब देखते हैं इस चौथे प्रश्न को। चौथे प्रश्न में क्या है, निन्यानवे इकाई हैं और दो दहाई हैं। निन्यानवे इकाई मतलब नाइन्टी नाइन हो गया और दो दहाई मतलब बीस हो गया। एक दहाई दस में और दो दहाई बीस की होती है, एक दहाई दस की और दो दहाई हो जाएंगी बीस की। तो बीस और नाइन्टी नाइन इकाई हैं, इनको भी आप जोड़ दीजिए। जब इनको जोड़ेंगे आप तो कितना हो जाएगा एक सौ उन्नीस, तो एक सौ उन्नीस आ जाएगा इस खाली जगह में। इस तरह से प्यारे बच्चों हम इस दूसरे प्रश्न को हल कर लेंगे। अब देखते हैं तीसरे प्रश्न को। तीसरे प्रश्न में क्या करना है, नी दिए गए यात्रियों की संख्या के अनुसार उन्हें बस के ऊपर तथा नीचे की सीटों पर बैठाइए। बस के ऊपर तथा नीचे की सीटों पर हमें इन्हें बैठाना है। पहले दिए गए हैं बारह यात्री। अब बारह यात्रियों को आप ऐसे भी कर सकते हैं, पहले आप नीचे की सीटों को पूरा भर दीजिए। मान लीजिए हम नीचे नीचे वाली जो सीटें हैं इनको पूरा भर देते हैं। कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात नीचे बैठा दिए हमने, पाँच आप ऊपर बैठा दीजिए। ऐसे करके हमने पाँच ऊपर बैठा दिए हैं तो हमारे बारह हो गए हैं। आप ऐसे भी कर सकते हैं, पहले आप ऊपर भर दीजिए सारी सीटों को, एक एक बिठा दीजिए सब पर, फिर नीचे जो बचेंगे उनको नीचे बैठा दीजिए। हमने क्या किया है, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ऊपर बैठाए हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच को नीचे बैठाया है। तो ऐसे भी हम भर सकते हैं सीटों को। आप चाहे इधर से भर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच इधर से भर दीजिए, बाकी ऊपर की सारी सीटें भर जाएंगी। आप ऐसे भी कर सकते हैं। अब देखते हैं दूसरी इधर, इसमें अब यात्रियों की संख्या दे रखी है दूसरे सवाल में सत्रह।
अब सत्रह को आप क्या करते हैं, पहले हमने ऊपर की सारी सीटें भर दी एक एक करके, फिर नीचे की भी सारी सीटें भर गई, नीचे की भी सारी सीटें एक एक करके हमने भर दी। अब जब ऊपर भी हम एक एक यात्री बैठाते हैं और नीचे भी एक एक यात्री बैठाते हैं तो हमारे कितने यात्री भरे गए हैं, चौदह यात्री बैठ गए हैं, चौदह यात्री सीटों पर बैठ गए हैं, लेकिन हमारे पास सत्रह यात्री हैं तो चौदह में तीन और बच गए, सत्रह में से चौदह तो बैठा दिए, तीन और बच गए। तो हमें क्या करना होगा, अब तीन यात्रियों को अब हमें या तो आप नीचे बैठा दीजिए एक सीट पर, यानी कि दो दो बैठ सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, अब नीचे वाली सीटों पर दो दो यात्री, तीन जगहों पर यानी तीन सीटों पर हमने दो दो यात्रियों को बैठा दिया है। तो इस तरह से हमारे सत्रह यात्री बैठ जाएंगे। आप फिर से ध्यान से देखिए, हमने चौदह यात्री तो बैठा दिए, अब हमारे सत्रह यात्री हैं, तीन और बचे हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, इनके पास दो दो यात्री बैठा सकते हैं। इस तरह से ये सत्रह यात्री बैठ जाएंगे। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, हमने इस वीडियो में जो हमारा दिवस दो है उसके सभी प्रश्नों को हल कर लिया है। आप इस वीडियो को दो तीन बार देखिए और आपको ये सभी प्रश्न समझ में आ जाएंगे। यहाँ पर अनुवर्ती संख्या है, पूर्ववर्ती संख्या है, शब्दों और अंकों वाली संख्याओं को मिलान करना है, ठीक है। अनुवर्ती संख्या में एक जोड़ना है और पूर्ववर्ती संख्या निकालनी है तो एक घटा करके निकाल देंगे। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, आप इस वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।